वाट्सअप के बारे में and pink whatsapp के feature and उसके अलावा pink whatsapp यहा पर बता जा रहा है कि यह एक official whatsapp ने इसको launch किया है तो गईजदी के सबसे पहले बात यहाँ पर आपको WhatsApp के उपर एक message बहुत ज़्यादा popular and बहुत ज़्यादा forward होता हुआ दिख रहा होगा जहाँ पर आपको लिखावा मिल रहा है Officially WhatsApp launched pink WhatsApp with extra new feature Must try this एंड उसके बाद आपको यहाँ पर एक link देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर क्या हुआ मेरे भी बहुत सारे groups के उपर मुझे messages दिखे है जहाँ पर यह link forward किया जा रहा है उसके अलावा यहाँ पर मेरे एक friend ने भी मुझे भेज कर पूचा कि भाई क्या matter है इस link का तो मैं इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा सबसे पहले बात इसको हम थोड़ा clear करते है जो link है वो आती है यहाँ पर सबसे पहले link का एक secure and non secure sense होता है जो के सबसे पहले http and https से ही यहाँ पर declare होता है तो आप यहाँ पर देख सकते है कि यह जो link है पूरी तरीके से http है जो के बिल्कुल भी secure link नहीं मानी जाती है क्योंकि https अगर लगा हुआ रहेगा तब यह link secure रहेगी उसके बाद यहाँ पर इसका जो domain है वो है यहाँ यहाँ पर xyz अगर कोई whatsapp official अगर कुछ ऐसा launch करता भी है तो सबसे पहली बात तो यह है कि हमारे जैसे जो यूटूबर है उनसे आपको यूटूब वीडियो के थुरूई ही पता चल जाएगा उसके अलावा कही सारे article के अंदर यूटूब खुद भी इसके बारे में announce कर देता है बट यहाँ पर यह xyz मतलब dot xyz के नाम से कोई domain है भाई मतलब कि बहुत ही third class एकदम आहल के लेवल का बहुत ही सस्ता सा domain रहता है जिसको कोई भी purchase कर सकता है बहुत ही कम पैसों के अंदर तो यहाँ पर कोई यह dot com या फिर dot in के उपर नहीं है तो यह तो हो गई इसके उपर उपर से बाते जिसके बारे में आप खुद भी अगर आपको कुछ नहीं भी अगर पता टेक के बारे में तो आप इसको समझ सकते हैं अब उसके अलावा अगर आप इस link के उपर click करते है तो क्लिक करने के बाद सबसे पहले इस वेबसाइट के उपर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर इस डोमेन इस रजिस्टर आट नेमचीप तो यहाँ पर इसका जो डोमेन है अभी तो फिलाले एकस्पार हो चुका है बड़ पहले आपको यहाँ पर एक पॉप अप देखने को मिल रहा था जो के मैं भी आपको जिसका फोटो दिखा देता हूँ जिसके वारे में आपको आइडिया लग जाएगा अपने डिवाइस की परमिशन उसके बाद आप अपने कांटेक के अगर परमिशन देते है तो यह आपके पूरे वाटसाप को हैक कर देता है and hack करने के बाद आपके contact के अंदर जितने भी groups है या फिर जितने भी number है उनको automatically आपके number से यही same message send हो जाता है जो कि मैंने आपको इससे पहले बताया था तो यह है इसका पूरा format वैसे तो यह एक modded whatsapp है क्योंकि अभी बहुत सारे modded whatsapp वैसे भी चलते हैं बर वो एक official source से निकल कर आते हैं उनके जो developer होते हैं वो बिलकुल भी यह नहीं चाते हैं कि उनका जो user base है वो जिन लोगों को whatsapp provide कर रहे हैं उनके data के साथ में छेड़ खानी हो बर ऐसे जो कुछ नए whatsapp साते हैं जिनके सिर्फ link चलती है तो भाई मैं आपको बता दू कि पूरी तरीके से fake है और ऐसे whatsapp को use करना मतलब अपने privacy को खत्रा उसके अलावा यहाँ पर आपका data भी link हो सकता है आपका device भी hack हो सकता है तो बस मैं आपको इतना ही इस वीडियो से बताना चाहूँगा कि अगर आपको whatsapp के उपर इस तरीके का कोई link आता है तो आप उसके उपर बिल्कुल भी click ना करो अगर आपने click कर लिया तो आप ऐसे whatsapp को या फिर आप ऐसे features को बिल्कुल भी use ना करो आप ऐसे website को बिल्कुल भी download ना करो जो यहाँ पर लिखा हुआ है उसके अलावा आप website को उपर से देकर ही समझ जाते है कि यहाँ पर अगर आपको कोई link अगर आती हो तो आप उपर से देखकर ही उसको समझ सकते है कि क्या यह link genuine है या फिर नहीं है आपको समझ में आ चुका होंगा क्या whatsapp pink का क्या scene है क्या whatsapp pink new feature ला राया है यह official source में है या फिर नहीं है होप करता हूँ कि आपको वीडियो चलगेंगा अगर आपको वीडियो चलगे तो लाइक करेंगे अपने दोस्तों के साथ शेयर किजिए अगर आपका कोई भी सवाल या सुजाओ है तो आप नीचे कमेंट कर सकते है उसके अलावा आपको वीडियो कैसा लगा है नीचे आप कमेंट बॉक्स के अंदर आप मुझे से उसे बता दीजिएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत रहनेवा थैंक्स पर रौचिंग बाब बाई